नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर। पूरी दुनिया ने किया योग, भारत ने विश्व को एक सूत्र में बांध कर रख दिया। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले, ताकि हर रोज आप ऐसे इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सके। पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस बड़े उत्साह के साथ मनाया गया। दुनिया के छोटे बड़े देशों के शहरों, गांवों और कस्बों से लेकर पहाड़ी इलाकों और समुद्र में तैरते जहाजों से योग करते लोगों की जो तस्वीरें सामने आ रही है, वह दर्शा रही है कि भारत की योग विद्या की पूरी दुनिया कायल है और हर कोई इसे अपनी दिनचर्या में शामिल कर अपना जीवन स्वस्थ बना रहा है। जो लोग योग को एक खास धर्म से जोड़कर देखते हैं या उसे एक देश की सीमा में बांध कर देखते हैं, वह यदि आज की तस्वीरों को देखेंगे तो पाएंगे कि प्राचीन योग पद्धति को अपने जीवन का महत्वपूर्ण अंग बनाने की होड़ में धर्म, जाति, सीमा और स्त्री पुरुष का भेद मिट चुका है। योग का अर्थ है जोड़ना, और जिस तरह योग ने समूची दुनिया को जोड़कर रख दिया है, उससे यह साबित होता है कि भारत में ही पूरी दुनिया को एक सूत्र में बांधने की शक्ति है। वैसे तो योग दिवस पर आज पूरी दुनिया भर में कई कार्यक्रम आयोजित किए गए, परंतु मुख्य कार्यक्रम जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में आयोजित किया गया। इसको संबोधित करते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा कि दुनिया आज योग को वैश्विक भलाई के लिए एक शक्तिशाली माध्यम के रूप में देखती है, क्योंकि यह लोगों को अतीत का बोझ उठाए बिना वर्तमान में जीने में मदद करता है। प्रधानमंत्री ने दसवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर शेरे कश्मीर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर में आयोजित मुख्य समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि योग ने लोगों को यह महसूस कराने में मदद की है कि उनका कल्याण उनके आसपास की दुनिया के कल्याण से जुड़ा हुआ है। उन्होंने कहा, दुनिया योग को वैश्विक भलाई के एक शक्तिशाली माध्यम के रूप में देख रही है। योग हमें अतीत के बोझ के बिना वर्तमान क्षण में जीने में मदद करता है। प्रधानमंत्री ने कहा, जब हमारा चित्त शांत रहता है तब हम दुनिया पर सकारात्मक प्रभाव डाल सकते हैं। योग समाज में सकारात्मक बदलाव के नई तरीके बना रहा है। हम आपको बता दें कि यह कार्यक्रम डल झील के किनारे खुले मैदान में होना था, लेकिन बारिश के कारण इसे बड़े हॉल में आयोजित करना पड़ा। अपने संबोधन के बाद प्रधानमंत्री ने सामूहिक योगाभ्यास में हिस्सा लिया। प्रधानमंत्री ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर देशवासियों को शुभकामनाएं दी। प्रधानमंत्री ने कहा कि साल 2014 में उन्होंने संयुक्त राष्ट्र में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था और भारत के इस प्रस्ताव का 177 देशों ने समर्थन किया, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। उन्होंने कहा, तब से योग दिवस लगातार नए रिकॉर्ड बनाता जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 10 वर्ष की ऐतिहासिक यात्रा पूरी कर चुका है।
आज पूरी दुनिया में योग करने वालों की संख्या निरंतर बढ़ रही है। लोग योग के प्रति बेहद जागरूक हैं और लगातार योग उन्हें आकर्षित भी कर रहा है। हम आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र महासभा में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के तौर पर मनाए जाने की घोषणा दिसंबर 2014 में की थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा में योग दिवस का प्रस्ताव प्रधानमंत्री मोदी की पहल पर आया और इसे सर्वसम्मति से पारित किया गया था। प्रधानमंत्री साल 2015 से हर साल योग दिवस पर आयोजित समारोहों का नेतृत्व करते हैं। उन्होंने दिल्ली, चंडीगढ़, देहरादून, रांची, लखनऊ, मैसूर और यहाँ तक कि न्यूयॉर्क में भी संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय सहित विभिन्न प्रतिष्ठित स्थानों पर योग दिवस समारोहों का नेतृत्व किया है। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का मुख्य विषय स्वयं और समाज के लिए योग है। आज के लिए इतना ही। अगले Podcast में किसी और मुद्दे पर देंगे विस्तृत जानकारी। जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।